Rajkumar Santoshi की अगली फ़िल्म लाहौर 1947 को लेकर हर दिन एक नई अपडेट सामने आ रही है। इस फ़िल्म में जहाँ सनी देओल मुख्य किरदार निभाते हुए नज़र आएँगे, वहीं राजकुमार संतोषी, आमिर खान और सनी की तिगड़ी को ये पहली बार साथ लेकर आई है। अब इस फ़िल्म में विलन के किरदार कौन करने वाला है? दरअसल लाहौर उन्नीस में विलन को लेकर लंबे समय से सस्पेंस बना हुआ था, लेकिन अब मेकर्स ने इस सस्पेंस से पर्दा उठा दिया है। लाहौर उन्नीस में कौन विलन बनने वाला है, इसका खुलासा कर दिया है। फ़िल्म में एक्टर अभिमन्यु सिंह विलन के रोल में नज़र आने वाले हैं, वो फाइनल हो चुके हैं। इस फ़िल्म की अगर बात करें तो फ़िल्म के निर्देशक राजकुमार संतोषी ने कहा है कि आमतौर पर जब भी हम किसी खलनायक के किरदार के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहले कुछ नाम अमरीश जी और डैनी जी आते हैं, लेकिन हमें आगे देखना होगा कि कौन आगे की कमान संभाल सकता है। दिलचस्प बात यह है कि हमने अभिमन्यु सिंह को शामिल किया है, जो लाहौर उन्नीस में खलनायक के रूप में नज़र आएँगे। ये एक मज़बूत और मुख्य भूमिका है जिसे वो निभाने वाले हैं। उनकी इंटेंसिटी, उनकी आवाज और उनका दृढ़ विश्वास वास्तव में बेजोड़ है। वो यकीनन हमारी इंडस्ट्री के सबसे प्रतिभाशाली अभिनेता में से एक हैं। अभिमन्यु सिंह मुख्य रूप से हिंदी, तेलुगु और तमिल भाषा में फ़िल्मों में काम करते हैं। उनके पास लक्ष्य, ढोल, one once upon a time in Mumbai दोबारा, गोलियों की रासलीला, रामलीला, बच्चन पांडे, किसी का भाई किसी की जान जैसी कई अन्य फ़िल्मों का अनुभव है। उन्होंने हमेशा अपनी भूमिकाओं से दर्शकों को प्रभावित किया है और अब लाहौर उन्नीस में उन्हें विलन के रूप में देखना यकीनन शानदार अनुभव होगा। यहाँ तक कि लाहौर उन्नीस की बात करें तो इस फ़िल्म को आमिर खान अपने प्रोडक्शन बैनर तले प्रोड्यूस कर रहे हैं, जबकि कुशल निर्देशक राजकुमार संतोष इस फ़िल्म के प्रोडक्ट को डायरेक्ट करने जा रहे हैं। इस फ़िल्म में सनी देओल और प्रीति जिंटा लीड रोल में नज़र आएँगे।